Welcome to my channel friends, thanks for joining. Friends, आज की हमारी एक्सरसाइज है 4.2, इसको हल करना जो वो आज की वीडियो में आप सीख पाएंगे। फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। इसके लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिएगा, साथ ऑल के बटन और बेल के बटन पर लाजमी क्लिक कीजिएगा, क्योंकि इस पर क्लिक करने से आपको हमारी हर नए आने वाली वीडियो की अपडेट मिल सकेंगी और आप हमारी वीडियो जो है सबसे पहले देख पाएंगे। तो एक्सरसाइज की तरफ आते फ्रेंड्स, 4.2 है तो ऑलमोस्ट आपका जो पहला मेथड है 4.1 का वो ही सेम टू सेम है, सिर्फ थोड़ी सी चेंजेस हो रही हैं, थोड़ा सा मेथड में चेंज है, डिफरेंस है, वो मैं आपको साथ बता रही हूँ कि कहाँ पे डिफरेंस है और आपने किस तरह इसके डिफरेंस के मुताबिक इनकी शक्लों को याद रख के मेथड को भी याद रखना है। तो यहाँ पे अगर आप गौर करें, आपके सामने इक्वेशन लिखी हुई है, एक्स यहाँ पे मुरब्बा आ रहा है, पिछले सवालों में भी था एक्स स्क्वायर, यानी ऊपर मुरब्बे वाली वैल्यूज जब आ जाती हैं तो नीचे, तो हम पीछे जो मेथड था वहाँ पे तकसीम का अमल कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पे सवालों में थोड़ा सा डिफरेंस है कि आपको इक्वेशन इसी तरह की आएगी ऑलमोस्ट सारे सवालों में, ठीक है, लेकिन बटे में एक चीज़ और का इजाफा है जो कि डिफरेंस है। अगर आप गौर करें तो यहाँ पे भी स्क्वायर आ रहा है, यानी जो वैल्यूज नीचे दी होंगी वहाँ पे पीछे सवालों में अगर आप गौर करेंगे, जब आप प्रैक्टिस करेंगे आपको चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। तो यहाँ पे स्क्वायर जो है वो लिखा हुआ है, तो वहाँ पे स्क्वायर नहीं है, यही डिफरेंस है। और इसी डिफरेंस को याद रखते हुए, यानी शक्ल फ़र्क है तो इसी फ़र्क को ज़हन में रखते हुए इसके मेथड को यानी नाम को भी आपने याद रखना है कि यानी इसका मेथड क्या होगा, यानी इसकी शक्ल ये है तो इसका मेथड ये होगा। तो यहाँ पे अब जहाँ स्क्वायर वाली शक्ल बनती है तो यहाँ पे आपने क्या करना है, स्क्वायर वाली शक्ल में क्या होगा कि स्क्वायर वाली को, तो यहाँ पे ये जो स्क्वायर वाली वैल्यू है ये आगे पीछे भी हो सकती है, यानी यहाँ पे पहले लिखी है तो बाद वालों में बाद में भी, बाद में भी हो सकते हैं, यानी डिपेंड करता है। तो अब यहाँ पे क्योंकि पहले आ रही तो जब आप ए बी वाली शक्ल लिखेंगे तो यहाँ पे आपने क्या करना है, सेम यही शक्ल, तो ये तो सेम शक्ल वैसी की भी ऐसी आ जाएगी, यानी एक्स की दो माइनस तीन एक्स है जमा एक है, ठीक है। बटे में भी आपके पास जो वैल्यूज हैं इनको भी आपने ऐसे लिख देना है, एक्स माइनस एक की दो है, यानी लेट जब करते हैं यही शक्ल एक्स माइनस टू है। तो जब दूसरी तरफ आते हैं तो यहाँ पे ए लिखा जाता है, ठीक है, सेम टू सेम वही जो अमल पहले किया है। अब यहाँ पे डिफरेंस क्या है, डिफरेंस क्या है, ये जो स्क्वायर वाली है इसको एक दफा इसकी पावर को तोड़ना है, इसकी पावर यहाँ पे दो है तो इसका मतलब पहले आप एक्स की एक वाली लिखेंगे, ठीक है, जमा लगा के इसी की पावर यानी इसकी पावर एक है तो आगे इसकी पावर क्या होगी टू। और यही ऑलमोस्ट सारे सवालों में आपने क्या करना है, ये स्क्वायर वाली जो वैल्यू है इसको एक पावर करके एक के ऊपर लिख देना है, तो बी अगर डिपेंड करता है आगे जाके जगह चेंज होती है तो ज़ाहिर बात इसकी जगह भी चेंज हो जाएगी, ये नहीं डिपेंड करेगा, लेकिन ज़्यादातर मोस्टली यही मेथड है। तो नेक्स्ट सी का इजाफा हो रहा है, यानी पहले जो आपने सवाल हल किए हैं अगर आपने गौर किया वहाँ पे सिर्फ ए और बी की वैल्यूज है, ऑलमोस्ट सारे सवालों में एट सवाल है, आठों आठ जो सवाल है उन सब में ए और बी तक की वैल्यूज रहती हैं। तो यहाँ पे इजाफा जो कि डिफरेंस है 4.2 में, तो यहाँ पे सी का इजाफा हो जाता है जो कि इस वाली एक और वैल्यू का यानी तीसरी वैल्यू का इजाफा होने की वजह से, यानी स्क्वायर की सूरत में चाहे लिखा हो लेकिन ये तीन वैल्यूज बनती हैं। तो इनको ए बी सी की शक्ल में जो है वो लिख लिया आपने। यहाँ पे लिखने के बाद पुराना स्टेप वही है कि आपने क्या करना है, मल्टीप्लाइंग बोथ साइड, यानी ये जो बटे की शक्ल ये वाली है इसको दोनों तरफैन को जो है वो ज़रब देने से। तो यहाँ पे आपने स्टेटमेंट पहले तो लिखनी है, मीडियम के हिसाब से लिख लें, ठीक है। तो x की दो, ये तो वैसे की वैसे आ जाएगी, ठीक है, तो ये तो वैसे की वैसे आ जाएगी, ठीक है। माइनस तीन एक्स है जमा एक है, ठीक है, तो बटे में x माइनस टू है, x माइनस टू है, ठीक है। ज़रब लगा के क्या करना है, x माइनस एक का मुरब्बा है, x माइनस टू है, ठीक है। बाकी इन तीनों को अलग अलग जारी बात लिखना पड़ेगा और इसके लिए जगह भी ज़्यादा चाहिए, तो यहाँ पे जगह चलें जितना आता है फिर आगे लिख सकते हैं। तो ए की आपके पास क्या वैल्यू है, x माइनस एक है, तो ये ज़रब किससे खाएगा, x माइनस के मुरब्बे से और x जमा टू से, यानी बट्टे में जो वैल्यूज हैं उनको आपने करना होता है जो कि इस तरफ होती हैं, ठीक है। ऑलमोस्ट ये इस तरफ भी यही शक्ल है, लेकिन ज़ाहिर बात है तीन वैल्यूज के साथ लिखी गए, लेकिन आपने जो इस तरफ लिखी हुई ना इसको लेके लिखना है, इधर भी और इधर भी, ठीक है। तो यहाँ पे ये लिख लिया, फिर जमा आ गया इंटू बी, ठीक है, बी है तो बी के साथ क्या वैल्यू है आपके पास, बटे में x माइनस स्केयर है, ठीक है, ज़रब खा रहा है ये x माइनस स्केयर से, ठीक है, into x minus two two. Hope ये नज़र आ रहा हो। तो चले यहाँ आगे लिख लेते हैं इसी वैल्यू को दोबारा से बी वाली को, ठीक है। चले यहाँ नहीं लिखते हैं, रेस किया इसको, जमा बी है, बी बटे में क्या है आपके पास इसके नीचे x माइनस वन उसके ऊपर स्केयर है, और ये ज़रब खा रहा है x जमा x माइनस एक है, ठीक है, x माइनस टू का स्केयर। ये जो है आपके पास वैल्यूज आ रही हैं, सॉरी स्केयर पहले है, स्केयर वाली पहले है, ठीक है, और यहाँ पे टू है। तो नेक्स्ट आपके पास क्या है, जमा सी आ गया है, ठीक है, सी के नीचे क्या है बटे में x माइनस टू है, ठीक है। अब ज़रब किससे खाएगा, x माइनस का स्केयर और इंटू x माइनस टू के साथ ये ज़रब खा रहा है। तो अब देखिए कैंसिल, ये तो सारी की सारी कैंसिल हो जाती है, ऑलमोस्ट सारे सवालों में यही मेथड है कि ये सारे आपस में कैंसिल हो जाते हैं। तो यहाँ से x जमा वाली कैंसिल हुई, तो यहाँ पे x की दो है, तो इसका मतलब यहाँ से x की एक जमा x माइनस एक वाली को एक से कैंसिल किया तो आपके पास एक बचती है पावर, यानी यहाँ पे दो है तो ये माइनस होने के बाद एक पावर जो है वो बचती है। तो यहाँ से क्योंकि दोनों स्केयर की हैं तो ये आपस में कैंसिल हो गई, तो x माइनस टू बचा यहाँ से। आपको ये नजर आ रहा हो इंक की वजह से इशू ना हो बस। और यहाँ पे x माइनस एक है और यहाँ पे क्योंकि स्केयर है तो यहाँ पे भी स्केयर है तो आपस में कैंसिल हो गए, ठीक है। तो यहाँ से x माइनस एक है, यानी यहाँ पे स्केयर है और यहाँ पे एक है, तो एक हल होने के बाद क्या होगा, x माइनस एक जो है वो आपके पास बचेगा। तो यहाँ पे कटिंग वगैरह के बाद आपके पास जो भी वैल्यूज बचती हैं उनको आपने लिखना है। तो यहाँ पे क्योंकि जगह कम है तो इस तरफ लिख देते हैं। तो पहले वाली में आपके पास क्या बचा है, x की दो माइनस तीन एक्स जमा, नहीं जगह कम होगी यहाँ पे, यहाँ पे करते हैं x तीन एक्स की दो माइनस तीन एक्स जमा एक बचा है, बराबर है। तो यहाँ पे आपने क्या करना है, यहाँ से a बचा है तो इंटू एक तो x माइनस एक है, क्योंकि यहाँ पे x की दो था और यहाँ पे x माइनस एक, यानी एक पावर और ये दो पावर, दो में से एक पावर कैंसिल हुई तो एक पावर बच गई है, तो x माइनस टू बचा है यहाँ से, x माइनस टू बचा है आपके पास, ठीक है। और आगे जो है वो b की वैल्यू है, तो b आपके पास वहाँ जगह कम हो जाएगी, तो यहाँ पे लिखते हैं b आपके पास क्या बचेगा, यहाँ से कैंसिल हुआ b के लिए, यानी स्केयर यहाँ पे भी स्केयर था, यहाँ पे भी स्केयर था, तो ये आपस में कैंसिल होके x माइनस टू बचा बस, ठीक है। और यहाँ से c के लिए क्या बचा, एक x माइनस वन बचता है, ठीक है, x माइनस एक बचा और x माइनस टू जो है वो आपके पास बचता है कटिंग वगैरह करने के बाद। होप आपको ये पॉइंट क्लियर हो गया हो कि x माइनस एक दो में से एक वाली कैंसिल हुई, यानी दो में से एक गया तो एक फिर भी बचता है, जो कि x माइनस एक की शक्ल में लिखा गया, और इंटू एक्स जमा दो, x माइनस टू जो है वो आपके पास बचता है। तो नेक्स्ट आपको याद हो कि यहाँ पे सिंप्लीफिकेशन होती है कि यहाँ पे आपस में जो वैल्यूज ज़रब खा रही है उनको ज़रब दे लें, तो यहाँ पे x की दो बच रहा है, नहीं इस तरफ तो आपको कोई सिंप्लीफिकेशन करने की जरूरत ही नहीं है, वो जिस शक्ल में वैल्यूज हैं उनको उठा के वैसे लिख दें। सॉरी स्टूडेंट, यहाँ पे होप आपने नोट किया हो कि यहाँ पे ना x की स्क्वायर, क्योंकि आपने पिछले एक स्टेप पे गौर किया हो कि यहाँ पे बटे में इसके c के जो था वो x माइनस टू था, तो ये आपस में जब कैंसिल हो जाएंगे तो बाकी आपके पास क्या बचता है, x माइनस एक का स्क्वायर जो है वो बचता है। होप आपने ये पॉइंट देखा, ये क्योंकि पहले भी बात हुई है कि माइंड डाइवर्ट हो जाता है, यानी बोर्ड की तरफ देखते हुए, बुक की तरफ और कैमरे की तरफ देखते हुए, तो इसलिए मिस्टेक जो है वो हो जाती है, उसके लिए सॉरी। आई होप आपने ये नोट किया हो कि यहाँ पे क्या मिस्टेक थी। तो x माइनस, क्योंकि x माइनस टू बटे में होने की वजह से कैंसिल हुआ, तो बाकी सिर्फ आपके पास ये वैल्यू जो है वो बचती है। तो यहाँ से आपने क्या करना है, कि आपने ज़रब देनी वैल्यूज़ को, ठीक है। तो यानी पिछले सवालों में अगर आपने गौर किया तो इसको इक्वेशन नंबर जो है वो यहाँ से इसको एक नाम दिया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे इनको ज़रब देंगे जो कि अलजबरे की ज़रब होती है, आपको पता है, पहले भी बात हुई है। तो x माइनस टू है और x माइनस टू है, तो ये एक और एक पावर जमा होकर x की दो हो जाती है, माइनस एक्स है, माइनस टू एक्स है, माइनस माइनस प्लस टू है, तो ये माइनस तीन के हो जाते हैं, ठीक है। x की दो जमा दो, ये वाली वैल्यू जो है वो आपके पास आंसर बनता है। तो x की दो माइनस तीन एक्स जमा दो, ठीक है, और बाहर यहाँ पे क्या आएगा, a, ठीक है। और यहाँ पे नेक्स्ट जो वैल्यूज है वो b है, तो b वाली तो वैसी रहेगी, ठीक है। b की वैल्यू आपके पास यहाँ पे क्या है, x माइनस टू है, ठीक है, और जमा c, c की वैल्यूज क्योंकि x का मुरब्बा है तो इसका मतलब आप मुरब्बा जो है वो खोलेंगे। ये आपने देखा हो अलजबरे में कि x माइनस टू पावर का मतलब ये होता है कि जो पावर जिस वैल्यू के ऊपर पावर होती है, यानी x की टू है तो इसका मतलब x ने कितनी दफ़ा ज़रब खाई है, दो दफ़ा, यानी जिस चीज़ जिस रकम के ऊपर पावर होती है वही शक्ल सेम टू सेम शक्ल जो होती है वो दो दफ़ा ज़रब खाती है। तो यहाँ पे दो वैल्यूज लगा के x माइनस एक करके इनको यानी सेम वैल्यूज को ज़रब देनी है। तो x की एक और एक पावर दो हो जाती है और ये जमा माइनस माइनस है, x है माइनस एक्स है माइनस माइनस प्लस है एक है, तो x की दो एक और एक जमा के कितनी हो जाती है, टू एक्स और जमा एक, ये आपके पास आंसर जो है वो आता है। तो यहाँ पे होप आप नीचे लिख देती हूँ क्योंकि नज़र भी आया x की दो टू एक्स जमा एक है, ठीक है, और c शुरू में लगा दें यहाँ पे। तो यहाँ पे आपके पास ये सिंप्लीफिकेशन के बाद का मेथड है। तो इस वाले सवालों में नेक्स्ट जो पिछले मेथड आपने सीखा वहाँ यहाँ से हमारा कौन सा स्टेप शुरू होता है, कंपेयरिंग कोफिशिएंट, यानी x के x वाली को और जो सादा वैल्यू होती है उसको आपने कंपेयर करना होता है। यहाँ पे अगर आप गौर करें यहाँ पे x स्क्वायर वाली वैल्यू आ रही है, यानी पीछे जो एक्सरसाइज थी वहाँ पे भी डिफरेंस बता रही हूँ कि डिफरेंस क्या था, वहाँ पे स्क्वायर नहीं होता था, तो यहाँ पे मुरब्बा और स्क्वायर जो है वो मौजूद है। तो इसका मतलब इस वाले सवालों में यहाँ से एक और मेथड तकनीक का इजाफा होता है कंपेयरिंग से पहले, ठीक है। कंपेयरिंग इसमें भी होगी लेकिन उससे पहले एक मेथड इजाफा होता है, तो वो ये है कि ये जो आपके पास नीचे वैल्यूज थी आपके पास ये वाली, ठीक है, सॉरी यहाँ पे क्योंकि पिछले स्टेप सॉरी यहाँ पे क्योंकि पिछले स्टेप को जो है वो रेज कर दिया गया, तो वहां पे क्या था वैल्यूज आपकी, ए के ऊपर था।
x माइनस एक है, ठीक है, फिर जमा b लगा के x माइनस इसका मुरब्बा, फिर c लगा के आपका x माइनस टू, यानी ये वाली वैल्यूज़ थी। तो इस तरह की वैल्यूज़ आपकी क्योंकि ए बी सी के हिसाब से थी, तो ये जो बट्टे में वैल्यूज़ हैं ये आपकी मैटर करती हैं। यानी यहाँ पे आपने क्या करना है, यहाँ से वैल्यूज़ जो है वो निकल सकती हैं ए और बी के लिए, जो कि इस सवाल में इजाफा है कंपेयरिंग से पहले। तो यहाँ से x जमा नहीं माइनस है, सॉरी, x माइनस एक इसको बराबर रखा जा सकता है ज़ीरो का। इसके अलावा ये स्केयर वाली को आप नहीं ले सकते हैं, तो इसको छोड़ के फिर x माइनस टू को जो है वो ज़ीरो के बराबर आप रख सकते हैं, ठीक है। यानी यहाँ पे एक दफ़ा आपने एक को रखना है x बराबर, इसका आंसर क्या आएगा फिर, सॉरी यहाँ पे आपको नजर नहीं आ रहा है, x माइनस टू बराबर ज़ीरो है और x माइनस टू बराबर ज़ीरो है, तो यहाँ से x बराबर एक होगा और यहाँ से x बराबर क्या होगा टू। यानी आप इन्हीं वैल्यूज़ को, ये जो ए बी सी के नीचे लिखी हुई वैल्यूज़ यहाँ पे एक, यहाँ से आपको फैक्टर मिल जाता है, फैक्टर और यहाँ पे सेकंड वाले में से आपको मिल सकता है, यानी एक और दो। यानी ये जो इक्वेशन है, इक्वेशन नंबर एक में आपने क्या पुट करना है, एक दफ़ा एक पुट करेंगे, एक दफ़ा आप दो पुट करेंगे, तो आपके पास ए बी ए बी सी में से किसी एक की वैल्यूज जो है वो आपके पास आ जाती है, जो कि कंपेयरिंग से पहले आपने ये मेथड करना है, ठीक है। तो ये होप आपको ये क्लियर हो गया पॉइंट। ये ऑलमोस्ट सारे सवालों में यही मेथड होगा। तो यानी एक दफ़ा आप पुट करेंगे एक और एक दफ़ा दो पुट करके आपकी वैल्यूज आ जाएंगी ए बी सी में से किसी में से। तो फर्स्ट वाले फर्स्ट वाले में करते हैं कि क्वेश्चन नंबर एक में पुट, ये आपने लिखना है खुद से, ठीक है, स्टेटमेंट लिखनी होती है कि x बराबर एक पुट करने से, तो जहाँ जहाँ पे ए एक्स होगा वहाँ पे आपने क्या पुट करना है, एक, ठीक है। दोबारा लिखने की जरूरत नहीं है, आई होप आपको पता चल रहा हो कि ये जो इक्वेशन है वहीं पे आपने एक को पुट करना है, और जमा एक बराबर आ जाएगा आपके पास, जमा एक बराबर आएगा, ए अपनी जगह पे है, ठीक है, और x की जगह जगह हम एक रख रहे हैं, ठीक है, यहाँ पे लिख दें x बराबर ए एक। तो आगे क्या है, एक माइनस टू है, तो एक माइनस टू है, तो यहाँ पे लिख देती हूँ क्योंकि आगे नजर नहीं आएगा वैल्यूज। तो यहाँ पे क्योंकि जगह नहीं होगी तो मैं आगे लिख रही हूँ। बी वाली आ, बी वाली आपके पास क्या है, बी अपनी जगह पे रहेगा, एक की जगह टू, फिर लगाएं, ठीक है, सी वाली वैल्यू जमा सी अपनी जगह पे रहेगा, एक्स की जगह आपने एक लिख दिया। तो अगर आपने यहाँ पे गौर किया हो, एक में से एक गया तो ये ज़ीरो, तो ये सी वाली आपके पास ज़ीरो हो जाएगी, ये एक आ जाएगा, एक को दो दफ़ा ज़रब दी तो वो एक ही रहता है, तो यहाँ पे तीन एक बार तीन है, ठीक है, माइनस।
जमा एक है। तो यहाँ पे भी अगर आप गौर करें, यहाँ पे एक में से एक गया तो ए भी आपके पास ज़ीरो हो गया, सिर्फ बी बच रहा है, बी आपके पास क्या है, दो में से एक गया तो माइनस एक आपके पास जो है वो बच रहा है, ठीक है, यानी इसके साथ क्या आ रहा है, माइनस। तो यहाँ पे ये जमा का एक, जमा का एक, जमा के दो हो जाते हैं और ये दो के जमा में से तो माइनस एक बचा, यहाँ से माइनस बी है, तो माइनस दोनों बी क्योंकि पॉजिटिव होना चाहिए तो जगह चेंज कर दे, बी इस तरफ ले जाएं, इसको दूसरी तरफ ले जाएं, तो ये जमा एक हो जाता है, जमा एक, जमा लिखने की ज़रूरत नहीं है, एक ही लिख दें तो आपका ये बी की वैल्यू जो है आपके पास आ गई है। तो इन्हीं को आपने एक दफ़ा इसी सेम शक्ल को यानी इक्वेशन नंबर वन को ही आपने दोबारा से जहाँ पे x बराबर एक पुट किया वहाँ पे x बराबर क्या पुट करना है, टू, ठीक है। ये आपको पहले सारा पॉइंट क्लियर किया है कि आपने टू लगाना है, ठीक है। तो x बराबर टू ये आपके सामने इक्वेशन लिखी हुई है, ठीक है, दोबारा लिखने की ज़रूरत नहीं है। जहाँ जहाँ पे x है वहाँ पे आपने टू लिख देना, टू के ऊपर टू आ जाएगा, ठीक है, माइनस तीन अपनी जगह पे है इस वाली को, ठीक है, ये वाली इक्वेशन आपके सामने लिखी हुई है, तीन अपनी जगह पे है, x की जगह आपने क्या लिखा है, टू, ठीक है, जमा एक अपनी जगह। आगे चलते हैं, a है आपके पास, x की जगह आपने टू लिखा, एक है और इंटू टू माइनस टू है, ठीक है, आगे क्योंकि जगह नहीं होगी तो यहाँ पे लिख देते हैं जमा b है आपके पास, b इंटू दो माइनस दो है, जमा c की जगह आपने क्या लिखा, टू माइनस एक और ऊपर मुरब्बा है। तो अब इसकी सिंप्लीफिकेशन होगी, ये दो के ऊपर दो है तो दो दो दफ़ा ज़रब खा के तो दो बार चार हो जाता है, तीन दो बार छः होगा, जमा एक है। तो यहाँ पे अगर आप गौर करें टू में से टू गया, यहाँ पे ज़ीरो बचेगा, इसकी वजह से ए ए यहाँ पे अभी ज़ीरो हो गया, तो यहाँ पे दो में से दो गया तो यहाँ पे ज़ीरो बचा, तो इसने इसको ज़ीरो कर दिया, ठीक है। तो फिर यहाँ पे सी सी का हमारे पास आंसर आएगा अभी, दो में से एक गया तो एक, एक का मुरब्बा क्या होगा, एक ही होगा, यहाँ पे सी के साथ एक आएगा, एक लिखने की जरूरत नहीं है, यानी कोफिशिएंट एक है। और यहाँ पे सिंप्लीफिकेशन ये जमा के चार और ये जमा के एक जमा के पाँच हो जाते हैं, जमा के पाँच माइनस छः में से निकाले तो ये माइनस एक बच रहा है, तो सी की वैल्यू क्या आती है आपके पास, माइनस एक, ठीक है। अभी आपके पास आंसर क्या क्या आया है, बी और सी का, ठीक है। अभी आ, अगर हम अपनी कोफिशिएंट सॉरी वेरिएबल के हिसाब से चलें तो ए बी सी होता है, तो यहाँ पे बी और सी का आंसर आया, तो अभी ए का हमारे पास रहता है। तो यहाँ पे अभी कंपेयरिंग मेथड होगा, यानी जब आपकी वैल्यूज इस वाले में डिफरेंस क्या है कि वैल्यूज पुट करने के बाद यानी एक्स की यहाँ पे दो वैल्यूज आती है, ऑलमोस्ट सारे सवालों में यही होगा कि दो वैल्यूज आपको मिल जाएंगी, वहाँ से ए बी सी का निकल जाएगी वैल्यूज, जो एक रह जाएगी उसको आपने जो पुराना मेथड आपने एक्सरसाइज 4.1 में सीखा है कंपेयरिंग मेथड, यानी कंपेयरिंग कोफिशिएंट सॉरी ऑफ एक्स और कांस्टेंट, यानी सादा वैल्यूज और एक्स की दो या फिर एक्स वाली के कोफिशिएंट या अददी सर का मुवाजना करने से। तो नेक्स्ट यहाँ पे कंपेयरिंग कोफिशिएंट का मेथड होगा, तो करना इसी इक्वेशन को है जो आपकी ये वाली है। तो यहाँ पे तो एक्स स्क्वायर वाली, ठीक है, ज़रब दे लें, एक्स जमा एक है तो ए स्क्वायर वाली को ज़रब देंगे अंदर ए के साथ, तो ए की स्क्वायर। कंपेयर हम सिर्फ कर रहे हैं स्क्वायर वाली को, ठीक है, एक्स स्क्वायर वाली को। अब इसके पीछे वजह यह है कि आपको ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, यानी एक्स वाली को भी करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और सादा वाली को, सादा वाली वैल्यू को भी करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। वजह हमें मज़ीद वैल्यूज चाहिए नहीं, चाहिए ही नहीं है, क्योंकि बी और सी के तो मालूम हो चुकी है, सिर्फ एक ही चाहिए। तो यहाँ से हम सिर्फ एक्स जो स्क्वायर वाली वैल्यूज है ना सिर्फ इनको लेंगे। तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर ये है, तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर वाली सिर्फ यहाँ पे क्या होगी, यानी ए को जब हम ज़रब देते हैं, क्योंकि ये ज़रब देनी होती है अंदर, इसको जब ज़रब देंगे तो ये तीन वैल्यूज के साथ ए आता है, लेकिन हम सिर्फ ए स्क्वायर वाली ले रहे हैं, तो यहाँ इसका मतलब सिर्फ ए स्क्वायर वाली हम यहाँ से लेंगे, तो यहाँ से बाकी वैल्यूज भी हम नहीं लेंगे। तो यहाँ पे इनके कोफिशिएंट को एक तरह से यानी पहले लिख लेते हैं ये वाली, ठीक है। हम यहाँ पे ज़ाहिर बात है एक्स स्क्वायर वाली ले रहे हैं, तो एक्स स्क्वायर वाली यहाँ से ज़ाहिर बात यहाँ से ये होगी और इसके साथ ए सबके साथ ज़रब खाता है, लेकिन हम सिर्फ ले रहे हैं एक्स स्क्वायर वाली, ठीक है। तो यहाँ से एक्स स्क्वायर वाली सिर्फ ये होगी सी एक्स स्क्वायर, ठीक है, जो कि आएगी जमा सी एक्स स्क्वायर। तो हम सिर्फ इसके कोफिशिएंट को कंपेयर करेंगे, तो यहाँ पे एक को एक होगा कोफिशिएंट, यहाँ पे ए होगा, यहाँ पे सी होगा, यानी ए बराबर ए जमा सी, ये आपके पास कंपेयरिंग करने के बाद आता है कोफिशिएंट, यानी इनके कंपेयर जब करते हैं तो आपने इनके कोफिशिएंट को सिर्फ लेना है और लेना किसका है, जिनके साथ एक्स का मुरब्बा होगा, एक्स का स्क्वायर होगा। तो यहाँ पे ए जमा सी बनता है और यहाँ से एक आपके पास बचता है। तो यहाँ पे आप पुटिंग कर सकते हैं, सी की वैल्यू पुट करेंगे यहाँ पे, यानी जो आपके पास पहले से मालूम है बी और सी है, तो बी की तो हमें जरूरत नहीं है, सी की हमें जरूरत पड़ेगी ए को मालूम करने के लिए। तो एक अपनी जगह पे है तो ये माइनस हो जाएगा, दूसरी तरफ जाके माइनस ही ए है, तो एक में से सी की वैल्यू माइनस एक है, ठीक है, बराबर ए है, तो ये माइनस माइनस ज़रब खा के जमा एक और एक, दरमियान में क्योंकि माइनस की वजह से जमा आ गया तो ये दो हो जाते हैं, यानी ए की वैल्यू आपके पास क्या आती है।
ए बराबर टू। तो अब यहाँ पे आपकी जो मेन वैल्यूज थी, मेन इक्वेशन थी, वहाँ पे आपने क्या पुट करना है, वहाँ पे जहाँ जहाँ पे ए है, बी सी है, वहाँ पे ए की जगह आपने ए की जगह आपने टू लगाया तो नीचे क्या है आपके पास एक्स माइनस ए के, ये होप आपने ये पिछले स्टेप लिखे होंगे। तो बी की जगह यहाँ पे एक आ जाएगा, तो नीचे आपके पास वहाँ पे है एक्स माइनस ए एक का मुरब्बा है और माइनस यहाँ पे माइनस आ जाएगा, है तो यहाँ पे जमा, लेकिन जाहिर बात है यहाँ पे माइनस की वजह से ये वैल्यू भी यहाँ पे माइनस हो जाएगी, तो यहाँ पे क्या आएगा एक्स माइनस टू, जो कि आपका फाइनल आंसर होता है वैल्यूज को पुट करने के बाद। होप स्टूडेंट आपको आज की वीडियो में एक्सरसाइज को हल करना आपके लिए आसान हुआ हो, आपके लिए मददगार साबित हुई हो। तो प्लीज़ अगर आप एक ही सवाल का अच्छे तरीके से मेथड सीखते हैं तो ऑलमोस्ट आपके बाकी सवाल सेम टू सेम यही मेथड है। बाकी आपके सवाल जो है सेम टू सेम मेथड है, कुछ भी डिफरेंस नहीं है, यानी सिर्फ वैल्यूज आपकी चेंज होंगी, बाकी मेथड आपका सेम टू सेम होगा। ठीक है, होप आपको ये पॉइंट और सारा मेथड जो है वो अच्छे तरीके से समझ आया। तो प्लीज़ बाकी जो सवाल आपके लिए छोड़े हैं मेथड सेम है, इसको एक, एक को ही अच्छे तरीके से समझ लीजिए, बाकी आप सवाल जो है वो खुद करने के काबिल हो जाते हैं। अगर आप यहाँ पे स्टूडेंट हो तो अपने फेलो स्टूडेंट के साथ, अगर आप यहाँ पे टीचर हो तो प्लीज़ अपने एक स्टूडेंट के साथ और अपने कोलीग्स के साथ मेरे चैनल को लाजमी शेयर कीजिएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट की हेल्प हो सके। आपका वीडियो देखने के लिए बहुत शुक्रिया।